Hello everyone, all in delicious kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज हम बनाते हैं रेस्टोरेंट स्टाइल masala bhindi. मिनटों में बनके तैयार होती है और घर में रखे इंग्रेडिएंट्स के साथ ये आसानी से हम इसको बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल टेस्ट देके बना सकते हैं। आप कलर को देख के पता ही नहीं लगा सकते कि ये रेस्टोरेंट की है या घर की ही बनी हुई है। बहुत सिंपल तरीके से हम इसको आज बनाएंगे, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें भिंडी लेनी है एकदम से नरम, मुलायम और फ्रेश। तो ढाई सौ ग्राम करीब हमने यहाँ पर भिंडी ले ली है। इनको मैंने अच्छी तरह से पहले वॉश कर लिया है और पोंछ लिया है। तो दोनों साइड हम भिंडी की इस तरह से निकाल देंगे और बीच बीच में ना इसमें चीरा मार देंगे, इस तरह से कट कर देंगे बीच से। और इससे क्या होगा, एक तो इसमें मसाले अच्छी तरह से चर्न हो जाएंगे, ऊपर से इसमें कोई भी कीड़ा है, भिंडी के अंदर अक्सर का कीड़ा कीड़ा बहुत निकलते हैं, अंदर से सड़ी हुई निकल जाती भिंडी, तो वो भी झंझट ख़त्म हो जाएगा। तो इसी तरह से हमको ये भिंडी कट कर लेनी है। बस अगर भिंडी बड़ी है तो आप दो पीस भी कर सकते हैं, इससे छोटी हमें नहीं करना है। तो भिंडी सारी हमको काट लेनी है। अब यहाँ पर हम बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल टेस्ट और टेक्सचर देने के लिए ले रहे हैं आधा कप दही। जैसे कि वो पेस्ट बनाते हैं ना ग्रेवी के लिए, बस वही हम बनाएंगे। इसमें डालेंगे हम एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, तीखी नहीं होती है तो एक चम्मच डाल सकते हैं, बस कलर अच्छा आता है। और एक चम्मच हम यहाँ डालेंगे धनिया पाउडर, वन फोर टेबल स्पून हम यहाँ लेंगे जीरा पाउडर। तो इनको हमें मिक्स कर लेना है। थोड़ा सा हम हल्दी पाउडर भी ले लेते हैं, वन फोर टेबल स्पून। इसमें हमें अच्छी तरह से पेस्ट तैयार करना है दही का, जो कि हम बाद में यूज़ करेंगे ग्रेवी के अंदर। इसकी ही बेसिकली इसी की ग्रेवी बनती है। तो बस ये पेस्ट हम साइड को रख देते हैं। यहाँ हमने कढ़ाई ले ली है, इसको हल्का सा गर्म होने दिया है। भिंडी भी हमारी कट चुकी है, ये देखिए इस तरह से। इसी तरह से हमने सारी भिंडी को पार्ट कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच ऑयल। ये देख रहे हैं ना चम्मच का साइज़ मेरा, तो बस इसी साइज़ की हमें चम्मच लेनी है, ऑयल डालना है। और मैंने यहाँ सरसों का तेल लिया है, आप कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं। सरसों के तेल में bhindi ki sabji अच्छी बनती है। तो भिंडी को हमें यहाँ फ्राई करना है। अभी हमें फ्लेम को मीडियम रखना है। अभी हमें इसमें ना थोड़े से मसाले ऐड करने हैं। यहाँ हम ऐड करेंगे थोड़ा सा बेसन। ये दो टेबल स्पून हम करीब यहाँ पे बेसन ले रहे हैं। इससे खुशबू अच्छी आती है भिंडी के अंदर और क्रिस्पी भी हो जाएगी। और थोड़ा सा हम यहाँ ऐड करेंगे नमक। बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना अभी, टेस्ट के अकॉर्डिंग करना, क्योंकि बाद में थोड़ा सा हम और ऐड करने वाले हैं। और वन फोर टेबल स्पून हमने यहाँ ले लिया है हल्दी पाउडर।
और थोड़ा सा ले रहे हैं हम यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर, मतलब कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, तीखा वाला नहीं है। इनको अच्छी तरह से मिक्स करके अब हमको ना हाई फ्लेम पर भिंडी को फ्राई करना है। दो मिनट के लिए कम से कम हमें फ्राई करना है और ज़्यादा बिल्कुल नरम नहीं करने देना है हमें, इनको सॉफ्ट नहीं होने देना है, थोड़ा सा हल्का क्रिस्पी रखना है इसको। तो भिंडी का लुक देखिए, कलर बिल्कुल चेंज नहीं हुआ और बहुत ज़्यादा कुक भी नहीं हुई है। बस इतना ही हमको इन भिंडी को कुक करना था, इससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि बा, बाकी का ये ग्रेवी के अंदर भी तो पकनी है ना, इसीलिए। भिंडी को हमने निकाल लिया है। इसी कढ़ाई में हम और ऑयल डाल के आगे का प्रोसेस करेंगे। ज़रूरत नहीं है कढ़ाई को बदलने की, इसी में डालने, मसाला भी है तो वो भी यूज़ हो जाएगा कढ़ाई के अंदर जो है। इसमें दो लौंग डाल रहे हैं हम, दो तेज़ पत्ता डाल के ऐड कर देंगे। और यहाँ आधा चम्मच हमने ले लिया जीरा और ऑयल हमारा टोटल चार बड़े चम्मच जो थे हमारे वही यूज़ हुआ है। अभी हम यहाँ पे थोड़ा सा ऐड करेंगे अदरक, थोड़ा फाइन चॉप कर लिया एक इंच अदरक को। और यहाँ तीन से चार मैंने लहसुन की कलियाँ ले ली थी, उनको भी चॉप करके ऐड कर लिया है। अभी यहाँ एक हरी मिर्च को लेना है और इसको हमें इसमें डाल देना है। आप चाहें तो डालें, नहीं तो स्किप करें, तीखी नहीं है, बस इससे थोड़ा सा रिच फ्लेवर आता है भिंडी के अंदर। और ये ले रहे हैं हम एक कटा हुआ प्याज, इसको भी गोल्डन ब्राउन होने तक हमें भून लेना है। आप चाहें तो ये इसका पेस्ट भी तैयार कर सकते हैं। प्याज भुन चुका है, अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। इसको भी हमें अच्छी तरह से भून लेना है। और टमाटर का भी आप पेस्ट बन के बना के ना तैयार कर सकते हैं, डाल सकते हैं। थोड़ा सा हम धनिया पाउडर ऐड कर रहे हैं, आधा चम्मच करीब। आधा चम्मच ही हमने नमक लिया है। नमक हमने पहले पेस्ट तैयार किया है ना दही का, उसमें डाला है। थोड़ा सा हम हल्दी पाउडर ले रहे हैं। यहाँ गरम मसाला ले लिया थोड़ा सा, आधा आधा चम्मच, और वन फोर चम्मच हम लाल मिर्च का पाउडर कर रहे डाल रहे हैं। बस इनको हमें मिक्स करके एक दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर कुक कर लेना है। टमाटर हमारे नरम हो जाएंगे। तो दो मिनट बाद देखिए टमाटर हमारे एकदम से नरम हो चुके हैं, सॉफ्ट हो चुके हैं। थोड़ा सा हम इनको इस तरह से प्रेस कर देते हैं ताकि और अच्छा सा टेक्सचर आ जाए। अब हमने जो दही का पेस्ट तैयार किया था उसको हमें इसके अंदर डाल देना है।
मेन प्रॉब्लम यहीं पर होती है, लोगों की कंप्लेंट रहती है कि दही फट जाती है डालते ही। तो बस हमें क्या करना है, एक तो फ्लेम को लो कर देना है, ऊपर से हमें कहीं इसको छोड़ के नहीं जाना है जब तक इसमें एक बबल्स से नहीं आ जाए, उबाल नहीं आ जाए तब तक। और ये चलाते ही रहना, हमें लगातार चलाते रहना है इसको, और लो फ्लेम पर ही हमें इसको कुक करना है। ये बबल्स आ चुके हैं, ऑयल भी इसका हल्का सा छूट चुका है, अब ये फटेगी नहीं दही। अब हम क्या करेंगे, इसको एक डेढ़ मिनट के लिए ढक के कुक कर देते हैं लो फ्लेम पर ही। ये देखिए कितनी सुंदर ग्रेवी लग रही है ना, ऑयल भी ऊपर आ चुका है और दही भी देखो बिल्कुल नहीं फटा, एकदम से बढ़िया लग रहा है ना। आ, काजू का सा ग्रेवी, काजू पेस्ट जैसे होता है, ऐसी ग्रेवी बनी है। भिंडियों को हमने इसमें ऐड कर दिया है और हमको अब फ्लेम को लो ही रखना है, क्योंकि हमने ना भिंडी को इसमें अच्छी तरह से मसाले के अंदर मिक्स करके बनाना है। आप चाहें तो इसी थिकनेस का रख सकते हैं, नहीं तो थोड़ा सा और पतला कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ कर रही हूँ, थोड़ा सा पानी ऐड करके, क्योंकि हमें ना भिंडी को अभी दो मिनट के लिए कुक करना है, तो इतनी सी थिकनेस तो चाहिए। कुक कर लेते हैं। दो मिनट बाद देखिए भिंडी हमारी कितनी बढ़िया लग रही है, ऑयल भी अलग हो चुका है, भिंडी भी बनके तैयार है। पूरी खुशबू इतनी आ रही है इसमें कि पूरी किचन महक गई है खुशबू से। बहुत ही कलर और टेक्सचर देखिए भिंडी का, कितना प्यारा लग रहा है, मुंह में पानी आ रहा है ना, है ना ये रेस्टोरेंट स्टाइल भिंडी। तो लीजिए भिंडी सर्व कर लिए हमने, बहुत ही बढ़िया कलर टेक्सचर देखिए आप इसका, और खाने में भी लाजवाब है। आप इसे बनाएं और खाएं। और हाँ, इसको पूड़ी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, चपाती के साथ खाएं, बच्चों को टिफ़िन में दें, बहुत अच्छी लगेगी। और रोटी के साथ भी खाएं, जैसा मन करे वैसे खाएं। और हाँ, एक बार इसको घर पे ज़रूर बनाएं। और जैसे भी आपको इस रेसिपी लगी है, प्लीज़ वो अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए और मुझे बताएं कि मुझे और क्या-क्या इसमें इम्प्रूवमेंट चाहिए और क्या-क्या अच्छी चीज़ें मैं इसमें कर सकती हूँ और आपके लिए बना सकती हूँ। तो bhindi masala हमारी तैयार है, आप इसको खाएं। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर लें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।